नमस्ते दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का मेरे चैनल पकवान पर कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए अल्मोडा की एक फेमस मिठाई सिंगोडी लेकर आई हूँ आप सभी लोगोंने बाल मिठाई का नाम तो सुना होगा लेकिन जो लोग उत्राखंड से नहीं हैं उन्हें सिंगोडी के बारे में कम पता होता है इसलिए मैं आज आपको सिंगोडी बनाना सिखाऊंगी तो चलिए इसकी विदी देखते हैं दोस्तों अब मैंने 500 ग्राम खोया ले लिया है अब मैं एक कड़ाई लूँगी और उसमें ये खोया डाल दूँगी और इसे मैं धीरे धीरे चलाऊंगी दोस्तों आपको गैस धीमी रखनी है क्योंकि तेज आख पर खोया जल सकता है और हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है दोस्तों मैंने ये बजार का खोया लिया है लेकिन अगर आप चाहें तो इसे घर में भी आसानी से बना सकते है अब देखिए ये अच्छी तरीकी से पक गया है मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी देखिए मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और अब मैं इसे 15-20 मिनट ठंडा करने के लिए रख दूँगी दोस्तों देखिए ये हैं शिवाली के पत्ते अब मैं इसकी कौन बना लूँगी देखिए ऐसा भी हो सकता है कि आपके आसपास शिवाली के पत्ते ना मिलें तो टेंशन मत लीजिए आप इसे नॉर्मल बर्फी का आकार भी दे सकते हैं जैसे मैं पत्ते को अटेच करने के लिए टूटपिक का इस्तमाल कर रही हूँ ताकि कौन अच्छे से बन जाए आप देखिए मैंने चार कौन रेडी कर लिए दोस्तों अब खोया ठंडा हो गया है तो अब मैं इसमें सभी चीजे मिला लेती हूँ सबसे पहले मैंने इसमें डेट सो ग्राम चीनी का बुरा मिलाया है और अब मैं इसे अच्छे से खोय में मिला लेती हूँ आपको याद रखना है कि खोया अच्छे से ठंडा हो जाए नहीं तो चीनी इसमें पिगल जाएगी और पूरा खोया पतला हो जाएगा चीनी के बाद अब हम इसमें एक छोटी कटोरी गोले का बुरादा मिला लेंगे अब मैं इसमें दो चम्मच चिरोंजी मिलाओंगी और देड़ चम्मच इलायची पाउडर मिला लूँगी चिरोंजी और इलायची से इसका टेस्ट दो गुना हो जाता है अब यह मिक्षर बनकर तयार है अब मैं इस मिक्षर को कौन में भर लेती हूँ आपको याद रखना है कि मिक्षर अच्छे से ठंडा हो जाए यह तभी कौन में अच्छे से भरा जा सकता है अब मैंने इस तरह से दो कौन रेडी कर ली है एक प्लेट में मैंने घी लगा लिया है और बचे हुए मिक्षर को अब मैं बर्फी का आकार दे दूँगी प्लेट में डालने के बाद आप इस मिक्षर को पंदे मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख लीजिए ताकि बर्फी के अच्छे से पीस कट सकें अब मैंने पंदे मिनेट बाद इस मिक्शर को फ्रीज से निकाल लिया है और अब मैं इसे बर्फी का शेप दे दूँगी देखिए आप इसे अपने इसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं दोस्तों बनकर तयार है अलमोडा की फेमस सिंगोडी इसे घर पर बनाएं और इंजोई करें और इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शियर करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद